पिता सब्जी बेच रहे थे, तभी खबर आई कि आपका बेटा बिहार इंटरमीडिएट में तीसरा रैंक लाया है और फिर माता पिता की खुशी का ठिकाना न था। जाहिर है हर कोई अपने बच्चों को पढ़ाता है इसलिए कि बच्चा मेरा नाम रोशन करे, लेकिन इसने तो पूरा ज़िला सहित बिहार का नाम रोशन कर दिया। दरअसल आज बिहार इंटरमीडिएट का परीक्षा बोर्ड का रिजल्ट आया है, जिसमें पूरे बिहार में तीसरा स्थान हासिल करने वाला गोपालगंज का एक लाल है, जिसके पिता सब्जी बेचा करते थे और आज उसने पूरे बिहार का नाम रोशन कर दिया है। बताया जाता है कि बरौली हाई स्कूल के छात्र नवादा गांव निवासी प्रिंस कुमार ने साइंस स्ट्रीम में तीसरा रैंक पूरे बिहार में हासिल की है। प्रिंस कुमार को चार सौ सतहत्तर अंक यानी पिचानवे पॉइंट फोर्टी प्रतिशत अंक हासिल हुआ है। प्रिंस के भाई लव कुमार को भी बोर्ड परीक्षा में 450 अंक साइंस स्ट्रीम में हासिल हुआ था। दोनों की सफलता पर परिवार और इलाके में खुशी का माहौल है। पिता सब्जी बेचते बेचते इतने खुश हो गए और इतने भावुक हो गए कि वो समझ नहीं पा रहे थे, वो कुछ कह नहीं पा रहे थे। वहीं प्रिंस ने बताया कि यह मेरे माता पिता और मेरे गार्जियन और मेरे टीचर का देन है जिससे मैं टॉप किया हूँ।
नाम प्रिंस कुमार, मेरे पिताजी के नाम बाला शाह, मेरे माता जी के नाम उर्मिला देवी। मैं नवादा गांव के निवासी हूँ। इस वर्ष मैंने बारहवीं की परीक्षा दिया था, जिसमें मेरे मेरे को पूरे बिहार में तीसरा रैंक प्राप्त हुआ है। मैं इसका श्रेय अपने माता पिता गुरुजनों को देना चाहता हूँ।
आपके पिताजी क्या करते हैं?
मेरे पिताजी सब्जी बेचते हैं बरौली में।
अ, कितने भाई बहन हो आप?
हम लोग छः बहन और दो भाई हैं।
अच्छा, यहाँ तक पहुँचे आप बिहार में आपने तीसरा स्थान प्राप्त किया इसके लिए अ, किसको श्रेय देंगे आप?
पेरेंट्स को और अपने टीचर को।
अच्छा, आगे आप क्या करना चाहेंगे?
आगे हम बीपीएससी करना चाहते हैं।
अच्छा, अभी मुझे जानकारी मिली कि आपके कोई भाई भी आपके एग्ज़ाम दिए थे।
जी हाँ, मेरे मेरे से वो बड़े हैं, वो अभी एग्जाम दिए थे जिनको 450 अंक प्राप्त हुए हैं।
अच्छा, वो भी करीब करीब आपके पास ही हैं, पीछे हैं थोड़ा सा। कितने भाई बहन हैं आप?
छः बहन और दो भाई।
नाम थोड़ा सा बताइए।
बड़े दीदी के नाम रीना देवी, उसके बाद रीमा देवी, बबीता देवी, प्रतिमा देवी, निक्की कुमारी, छोटी कुमारी और भाई के नाम लव कुमार और मेरा नाम प्रिंस कुमार।
जी, ठीक, धन्यवाद।
आपको भी पता है कि मेहनत ईमानदारी से करो तो सफलता ज़रूर मिलती है। इसका जीता जागता उदाहरण इस प्रिंस ने दिया है। दरअसल यह प्रिंस काफ़ी गरीब परिवार से है और बरौली थाना क्षेत्र के नवादा गांव का रहने वाला है। इसके पिता बरौली में सब्जी बेचा करते हैं और इसने जो कार्य किया है पूरे जिला सहित बिहार का नाम रोशन कर दिया है। अब खुशी में इसे आसपास के और इलाके के लोग मिठाइयाँ खिला रहे हैं और तारीफ करते नहीं थक रहे हैं। आप भी एक कमेंट करके इस प्रिंस के लिए ज़रूर कुछ कहिएगा और अगर आपको खबर अच्छी लगे तो कमेंट ज़रूर कर दीजिएगा। फेसबुक पर देख रहे हैं तो लाइक शेयर ज़रूर करिएगा। यूट्यूब पर देख रहे हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।